हेलो गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ idali sambhar nariyal ki chatni। यहाँ पे देखिए मैंने उड़दी का दाल लिया है, इसको मैंने छः घंटे गला लिया था। उड़दी का दाल और चावल जो हम लोग घर पे कर खाते हैं, इसे हम मिक्सर में पीस लेंगे छः घंटे गलाने के बाद, वो भी बारीक चावल और उड़दी की दाल को मिक्स करके। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे मिक्स करके पीस लिया है। मैं इसे रखूँगी रात भर भिगोने, मतलब रात भर इसी तरह मैं छोड़ दूँगी, इसी कि इडलियाँ हमारी सॉफ्ट बने। और तब तक ये ढक दूँगी। अब ये देखिए सुबह मैं बनाने जा रही हूँ सांभर। ये तुअर का दाल मैंने लिया है, चने का दाल, दोनों मैंने बराबर भागों में ले लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटर, प्याज, मूली, लहसुन, कोहड़ा, बैगन और नमक, हल्दी और सांभर मसाला, ये सारे मैंने ले लिए। कुकर में मैं डालूँगी सारी सब्जियाँ और दालें, हल्दी नमक डाल के मैं इसमें प्रेशर लगाऊँगी। अगर ये आप लोग को idali sambhar और nariyal ki chatni अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। गाइस यहाँ पे मैंने देखिए सारा सब सब्जियाँ डाल लिया है। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। जितने भी मेरे पास कटी हुई सब्जियाँ थी, प्याज, मूली, बैगन, कुम्हड़ा सब, ये अब मैं इसे प्रेशर लगा दूँगी। अब आते हैं चटनी की तैयारी करने। यहाँ पे मैंने नारियल को छोटे छोटे भागों में कट कर लिया। यहाँ पे हरी मिर्च, लहसुन इसे मैं पीस लूँगी। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई रखा है, कढ़ाई में तेल रिफाइंड ऑयल डाल के सरसों का और कड़ी पत्ता, लाल मिर्चा का तड़का दिया। ये देखिए मेरे मिक्सर ग्राइंडर में नारियल, पिसी हुई नारियल, लहसुन और हरी मिर्च है, इसे मैं तड़का दे दी। और इसमें साथ ही स्वाद के अनुसार नमक मैंने डाल दिया है। ये देख रहे हैं ना कितना, इसमें हल्का सा पानी डाल के मिक्सर ग्राइंडर में इसमें हम थोड़ी देर ही तक इसे पकाएंगे। हमारा नारियल का चटनी तड़के वाला बन के तैयार। ये हम इडली के सांभर, डोसा सबके साथ खा सकते हैं। आप घर पे भी बनाइए। यहाँ पे देखिए मैंने प्रेशर दिलाया था ना, ये देखिए हमारा बन के सांभर तैयार हो गया है। और मैंने एक बात बताना आपको भूल गई, मैं इमली गला के रखी थी। अगर आप रात भर नहीं गला सकते तो उसमें गर्म पानी में गला दी। यहाँ पे मैंने सारा इकट्ठा कर लिया। ये इमली का पानी है, प्याज है, कड़ी पत्ते और सरसों और तेज़ पत्ता और लाल मिर्च है। यहाँ पे मैं तड़का दे रही हूँ सांभर के लिए। यहाँ पे मैंने देखिए कढ़ाई में सारा डाल दिया, कड़ी पत्ता, सरसों तड़क गया था, सरसों और तेज़ पत्ता लाल हो गया था, इसमें मैंने डाल दिया कटे हुए एक छोटा सा प्याज मैं डाली और ज़्यादा नहीं।
टमाटर तो ऑलरेडी मैंने डाल रखा था उसमें सांभर में। अब मैं ये भुनने के बाद इसमें डालूँगी सांभर, जो हमारा सांभर, इसमें मैंने सांभर मसाला ऑलरेडी पहले से मिक्स कर रखा था। आप लोगों को दिखाने में मिक्स हो गया। ये देखिए उबाल आ गया। अब मैं इसमें डालूँगी इमली का पानी। ये देखिए हमारा तब तक उबल रहा है। आइए तब तक इडली बना लेते हैं। जब तक ये होगा, ये देखिए हमारा कितना थोड़ा सा था ना, फूल के कितना ज़्यादा हो गया। इसको रात भर मैंने बना दिया। अगर आपके घर स्टैंड ना हो इडली वाला तो आप कटोरी में भी बना सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें, मैं इसमें ऑयल लगा रही हूँ। इससे आपकी इडलियाँ इसमें चिपकेंगी नहीं। इसमें ऑयल लगा के जो मैंने बैटर तैयार किया है फूला हुआ, थोड़ा सा था जो ज़्यादा हो गया रात भर रखने के बाद, यहाँ पे देखिए मैंने इसमें इसे एक एक चम्मच बड़े वाले स्पून से मैं डाल दे रही हूँ। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे अच्छे देखिएगा होने के बाद कितने गोल गोल कितने अच्छे अच्छे। अगर आपके घर में नहीं हो तो आप पानी रख दीजिएगा उबलने के लिए ढक के, और कटोरी में भी तेल डाल के ऐसे आप बना सकते हैं। ये देखिए मैंने ऑलरेडी पानी रख दिया, अब मैंने इडली स्टैंड लगा दिया। अब यहाँ पे मेरा दूसरा वाला भी लग गया। अब इसे हम ढक देंगे, इसे ढक देंगे। बस ये ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, पाँच से सात मिनट। यहाँ पे देखिए हमारा अगर नहीं हुआ तो आप इसे चाकू की मदद से चेक कर सकते हैं। ये देखिए चिपक नहीं रहा है ना, इसका मतलब ये हमारे इडली बन के तैयार हो गए। अब हम इसे निकाल लें। देखिए कितने सॉफ्ट सॉफ्ट इडली हुए हैं ना। अब इसे चाकू की मदद से, गर्म है इसीलिए ऐसा हो रहा है, ठंडा हो जाएगा तो ये देखिए कितने ज़्यादा नहीं चिपके। यहाँ पे देखिए सॉफ्ट सॉफ्ट इडली बन के हमारे एकदम रुई की तरह बन के तैयार हो गए हैं। आप भी अपने घरों में इसी तरह बनाइएगा, खाइएगा। और आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा हमारा चैनल और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। यहाँ पे देखिए हमारा सांभर, देखिए सब्जी सब्जी लग रहा है। ये सॉफ्ट सॉफ्ट इडलियाँ हैं और ये nariyal ki chatni तड़के वाली। अगर आप लोग को अच्छा लगा अपने घर लाइक करना ना भूलिए, अपने घरों में ज़रूर से बना के खाइए। Thank you for watching my video.